अलंकार संदर्भित प्रश्नोत्तर भाग दो। निम्नलिखित पंक्तियों में अलंकार का नाम और उसका लक्षण लिखिए। सोहत ओढ़े पीत पट श्याम सलोने गात, मनुहुँ नीलमणि शैल पर आतप परयो प्रताप। यहाँ उत्प्रेक्षा अलंकार, जहाँ प्रस्तुत में अप्रस्तुत की संभावना की जाती है वहाँ उत्प्रेक्षा अलंकार होता है। इसके वाचक शब्द मन, जनु, मनहु, जनहु, मानो, जानो आदि हैं। रूपक अलंकार के कितने भेद होते हैं, उनके नाम लिखिए। रूपक अलंकार के तीन भेद होते हैं, सांग रूपक, निरंग रूपक, परंपरित रूपक। निम्नलिखित काव्य पंक्तियों में अलंकार का नाम और उसका लक्षण लिखें। कमल नयन को छाड़ महातम और देव को ध्यावे। यहाँ रूपक अलंकार है, जहाँ उपमेय में उपमान का भेद रहित आरोप हो वहाँ रूपक अलंकार होता है। पूत सपूत तो क्यों धन संचय, पूत कपूत तो क्यों धन संचय। यहाँ अनुप्रास का एक भेद लाटानुप्रास है, जहाँ शब्द और अर्थ की आवृत्ति हो, अर्थात जहाँ अर्थ एकार्थक शब्दों की आवृत्ति तो हो परंतु अन्वय करने पर अर्थ भिन्न भिन्न हो जाए, वहाँ लाटानुप्रास अलंकार होता है। कहत नटत रिझत खिजत मिलत खिलत लजियात, भरे भवन में करत हैं नैनन ही सो बात। उक्त दोहे में कौन सा अलंकार है, उसका लक्षण लिखिए। यह अनुप्रास का एक भेद अत्यानुप्रास है, जब छंद के शब्दों के अंत में समान स्वर या व्यंजन की आवृत्ति हो वहाँ अत्यानुप्रास अंत्यानुप्रास अलंकार होता है। रही मन पानी राखिए बिन पानी सब शून, पानी गए न ऊपरे मोती मानुष शून। उक्त पंक्तियों में कौन सा अलंकार है, उसका लक्षण लिखिए। यहाँ श्लेष अलंकार है, जहाँ एक शब्द के एक से अधिक अर्थ होते हैं वहाँ श्लेष अलंकार होता है। अनुप्रास अलंकार का लक्षण एवं उदाहरण लिखिए। जहाँ समान वर्ण की आवृत्ति, यहाँ पर वर्ण की आवृत्ति बार बार होती है, अर्थात कोई वर्ण एक से अधिक बार आता है, वहाँ अनुप्रास अलंकार होता है। जैसे रघुपति राघव राजा राम पतित पावन सीताराम, ईश्वर अल्लाह तेरो नाम सबको सम्मत दे भगवान। मकराकृत गोपाल के सोहत कुंडल कान, द्यो मनोहिय धर समरु योड़ी लसत निशान। उक्त पंक्तियों में कौन सा अलंकार, उसका लक्षण। यहाँ रूपक अलंकार है, जहाँ उपमेय और उपमान में अभिन्नता प्रकट की जाए, अर्थात उन्हें एक ही रूप में प्रकट किया जाए, वहाँ रूपक अलंकार होता है। तेरी बरछी ने बरछीने हैं खलन के। उक्त काम पंक्ति में अलंकार का नाम तथा उसका लक्षण लिखें। यहाँ यमक अलंकार है, जहाँ कोई शब्द एक से अधिक बार प्रयुक्त होता है और प्रत्येक बार उसके अर्थ अलग होते हैं, वहाँ यमक अलंकार होता है। पछताने की परछाई सी तुम उदास छाई हो कौन, इस पंक्ति में अलंकार का नाम और उसका लक्षण लिखें। यहाँ उपमा अलंकार है, जहाँ उपमेय संज्ञा की उपमान विशेषण से समानता बताई जाए, वहाँ उपमा अलंकार है। इसके वाचक शब्द हैं सी, सा, से, शम, सरिश आदि। निम्नलिखित पंक्तियों में अलंकार का नाम और उसका लक्षण। चरण कमल बंदौ हरिराई, उक्त रूपक अलंकार है। यहाँ उपमेय में उपमान का भेद रहित आरोप हो, वहाँ रूपक अलंकार होता है। निम्नलिखित दोहे में अलंकार का नाम और लक्षण लिखें। चिरजीव जोरी जुरे क्यों न स्नेह गंभीर, को घटिए वृषभानुजा वे हलधर के वीर। यहाँ श्लेष अलंकार जहाँ एक शब्द एक ही स्थान पर प्रयुक्त हो और उसके एक से अधिक अर्थ हो, वहाँ श्लेष अलंकार होता है। निम्नलिखित में कौन सा अलंकार है? मुख मयंक सम मंजु मनोहर। यहाँ उपमा अलंकार है क्योंकि मुख की समानता चंद्रमा से की गई है तथा मंजु और मनोहर साधारण धर्म है। साथ में वाचक शब्द सा भी प्रयुक्त है। निम्नलिखित में कौन सा अलंकार है? ओ चिंता की पहली रेखा अरे विश्व बन की ब्याली। उक्त पंक्ति में रूपक अलंकार है क्योंकि चिंता उपमेय में विश्वबन की व्याली में उपमान का आरोप किया गया है। निम्नलिखित पंक्तियों में कौन सा अलंकार है? नाक का मोती अधर की कांति से, बीच दाड़िम सा समझकर भ्रांति से, देख उसको ही हुआ सुख मौन है, सोचता है अन्य सुख यह कौन है। इन पंक्तियों में भ्रांतिमान अलंकार है, जहाँ समानता के कारण एक वस्तु को दूसरी समझ लिया जाता है, वहाँ भ्रांतिमान अलंकार होता है। इसमें तोता उर्मिला की नाक के मोती को भ्रमवश अनार का दाना और उसकी नाक को दूसरा तोता समझकर भ्रमित हो जाता है। इस कारण यहाँ पर भ्रांतिमान अलंकार है।